असलाम लीकूम वीवर्स कैसे है वेलकम टू मैं चैनल इद के हवाले से मैं आपके लिए बहुत मज़े की अलवाइती डिश लेकर आई हूँ यह शीर खुर्मा तो शीर खुर्मा बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत है वह आप नोट कर दीजिए बिसमिल्लाहरह्मा चूरा कर लिया था है रहाव प्यली चीनी है बरी कटे हुए पिस्ता है किश्मिश है बरी कटे हुए बदाम है नारील है बरी कटा हुआ और अलाइची पवगर है समया को हमने यह वाला पैकर लिया था इसका हमने आदा वह इस तरह चूरा कर लिया और आदा हमने पचा दिया अब एक पैन में हम एक से डेड़ चमच गी या आईल ले लेंगे और इसके अंदर बार एक चूरा की हुई हम स्वहिया फ्राइब करेंगे तो स्वहिया डालके हमने में सलसल चमच लाना है नहीं तो यह कहीं कहीं से जल जाएगी अब हम इसे किसी बाउल में काल लेंगे और पैन में हम दुबारा से गी लेंगे और इसके अंदर यह सारे नट्स हम फ्राइब काल लेंगे बादान पिस्ता और नालियर आप चाहे तो इसमें च्वहारे डाल सकते हैं खुजूर डाल सकते हैं मुझे च्वहारों का टेस्ट पसंद नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाले आपको अगर पसंद है आप चाहे तो डाल सकते हैं जी तो यह हम इसको फ्राइब करेंगे अब एक बरता रखेंगे चुले पर उसके अंदर हम दूद एड़ कर देंगे तीली में हमने सारा दूद डाल दिया है और इसे हाई फ्लेम पर हम उबाल दे लेंगे दूद को बाला चुका है इसके अंदर अलाइची पॉडर डालेंगे और इसके साथ फ्राइब की इसमिया डाल देंगे अब हम इसे मिसलसल चलाएंगे और फ्लेम हम लो रखेंगे लो फ्लेम पर यह ज्यादा अच्छी बनेगी मिसलसल आप चम्मा चलाते जाएंगे इसके साथ ही हम फ्राइब की होए नेट्स डाल देंगे और यह थोड़े से गार्णिश के लिए बचा लेंगे इसके साथ ही हम इसके अंदर चीनी आड कर लेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के हसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं स्मिया हमारी तक्रीबन कर चुकी है जी तो अब हम इसे चुले से उतार लेंगे और इसे डिश आउट करेंगे आपको इसा भी बाउल ले लें इसके अंदर अपनी स्मिया डाल दें यह हमने सारी सारा शीर खुर्मा इसके अंदर डाल दिया है अब इसके अंदर हम उपर हम यह नट्स लगए लगाएंगे और इसके उपर किश्मिश डाल लेंगे अगर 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 शीर पुर्मा बिरुकुल तियार है बहुत मज़े की रैस्पी है आप एक बार जरूर ट्राइब कीजिएगा वीडियो पसंदाइट प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए बैल आइकन को क् किजिएगा टेक क्यार लगापीस अगर आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो